दोस्तों, चिंता मुक्त हो जाएं। मार्च माह में शनि गहरी नींद से जाग जाएगा, अर्थात अस्त अवस्था से उदय हो जाएगा। सभी राशि वालों के लिए शनि का उदय होना उत्तम रहेगा, लेकिन धनु राशि वालों के लिए अति उत्तम रहेगा। आपकी राशि के लिए धन और पराक्रम भाव का स्वामी शनि पराक्रम भाव अपने भाव पर संचार कर रहा है। इस भाव पर शनि के बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं, लेकिन आजकल आपको वह शुभ परिणाम देखने को नहीं मिल रहे होंगे जो कि मिलने चाहिए, क्योंकि फरवरी माह से शनि अस्त अवस्था के कारणवश काफी कमजोर हो चुका है। कमजोर ग्रह अपनी रक्षा करने में ही असमर्थ हो जाता है, तो आपकी रक्षा कहां से करेगा। इसलिए शनि के सहयोग में भारी कमी बनी हुई है। मार्च माह के शुरुआती दो सप्ताह के बाद शनि के सहयोग में बनी हुई कमी दूर हो जाएगी। शनि अंधेरे कुएं से निकलकर उजाले में आ जाएगा, जो आपके जीवन में भी उजाला करेगा, रोशनी की एक नई किरण जागेगी। आपके साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास में अद्भुत वृद्धि होगी। इसलिए कर्मफलदाता शनिदेव के नाम पर एक लाइक तो बनता है। शनि की मजबूत स्थिति आपको वह सब प्रदान करेगी जो आप डिजर्व करते हैं। मार्च माह में शनि के उदय होने के अलावा अन्य चार ग्रहों सूर्य, मंगल, बुध और शुक्र का राशि परिवर्तन भी है। यह राशि परिवर्तन भी धनु वालों के लिए उत्तम रहेंगे। यह राशि परिवर्तन भी धनु राशि वालों के लिए धन, सुख और समृद्धि लेकर आएंगे। इसलिए मार्च माह धनु वालों के लिए महत्वपूर्ण रहने वाला है। वीडियो में विस्तार से जीवन के सभी महत्वपूर्ण क्षेत्रों पर चर्चा करेंगे। वीडियो बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है, वीडियो के अंत तक बने रहें। नमस्कार दोस्तों, मैं astrologer Rajesh kalia हार्दिक स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Akshit astro master में। मेरे धनु राशि वाले दोस्तों, कैसे हो? मेरे वह दोस्त जो ठीक नहीं है, चिंता का कोई विषय नहीं है। स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी मार्च माह उत्तम बना रहेगा, लेकिन 15 मार्च के बाद वह दोस्त जो घर से बाहर घूमने फिरने या यात्रा करने का सोच विचार बना रहे हैं, वह यात्रा करते समय खान पान पर अधिक ध्यान दें, नहीं तो स्वास्थ्य पर कुछ खर्चा करना पड़ सकता है। विद्यार्थियों को समय की शुभता का भरपूर लाभ मिलेगा। इस माह विद्यार्थी शिक्षा के क्षेत्र में बहुत अच्छा कार्य करेंगे। पंचम भाव के स्वामी मंगल के उच्च राशि पर संचार से विद्यार्थी मेहनत में कोई कमी नहीं करेंगे। प्रतियोगी परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले विद्यार्थियों को सफलता के प्रबल योग बन रहे हैं। इस माह विद्यार्थियों को अपनी मेहनत, बौद्धिक योग्यता और ज्ञान का पूरा फल सफलता के रूप में मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। प्रेमियों के लिए भी मार्च में आनंदमय और मधुरतापूर्ण बना रहेगा। इस माह प्रेमियों को अपने प्रेमी जन के साथ घूमने फिरने, यात्रा करने और परस्पर समय व्यतीत करने के अनुकूल अवसर मिलेंगे। मौज मस्ती करते हुए दिखाई देंगे। घर से बाहर रेस्टोरेंट वगैरह में स्वादिष्ट व्यंजन खाने का आनंद प्राप्त करेंगे। शादीशुदा दोस्तों के लिए भी मार्च माह अनुकूल बना रहेगा। दाम्पत्य जीवन में सुख, शांति और प्रसन्नता का माहौल बना रहेगा। लेकिन सात मार्च से दाम्पत्य भाव का स्वामी बुध राहु के साथ युति योग बनाएगा तथा अपनी नीच राशि पर संचार करेगा। इसलिए कभी कभार जीवन साथी के साथ कुछ वैचारिक मतभेद भी देखने को मिलेंगे, पर मामला जल्द सुलझ जाएगा। खासकर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से भी मार्च माह निराश नहीं करेगा, महत्वपूर्ण बना रहेगा। धन के आवागमन में तेजी आएगी। केवल दो माह शेष रह गए हैं गुरु के राशि परिवर्तन को। जाते जाते गुरुदेव आर्थिक उन्नति, लाभ और सफलता को बल प्रदान करेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर दोस्तों के खाली पड़े खजाने भरे जाएंगे। पंचम भाव पर गुरु की स्थिति अत्यधिक लाभप्रद बनी हुई है। मेरे वह दोस्त जिनको अभी तक गुरु के शुभ गोचर का लाभ नहीं मिल पाया है, उनको भी गुरुदेव मायूस नहीं करेंगे। राशि परिवर्तन से पहले दो माह मार्च और अप्रैल माह उनके लिए बेहतरीन रहने वाले हैं। इस अवधि में इच्छा पूर्ण के प्रबल योग बनेंगे, बिगड़े हुए कार्य संवर जाएंगे। भाग्य, धन, सुख और समृद्धि आएगी। भाग्य के बंद दरवाजे खुल जाएंगे। सोया हुआ भाग्य जाग उठेगा। मार्च और अप्रैल माह में आपका बेड़ा पार लगाने के लिए गुरु अहम रोल अदा करेगा। संतान सुख, भूमि भवन और वाहन से संबंधित इच्छा वाले दोस्तों की इच्छा पूर्ण होगी। भूमि भवन और वाहन से संबंधित सुखों में वृद्धि होगी, क्योंकि गुरुदेव आपकी राशि के लिए चतुर्थ भाव के स्वामी भी है। चतुर्थ भाव का स्वामी जब पंचम भाव पर संचार करता है, तब चतुर्थ भाव के सुखों में चमत्कारी वृद्धि करता है। चतुर्थ भाव से मन, मां, मातृभूमि, भूमि भवन, जमीन जायदाद, सुख, जनता और वाहन आदि का विचार किया जाता है। इन सब के संबंध में गुरु की स्थिति उत्तम बनी हुई है। इसके अलावा पंचम भाव के भी शुभ फल देखने को मिलेंगे। पंचम भाव से विद्या, बुद्धि, संतान, प्रेम संबंधों और निवेश कार्यों का विचार किया जाता है। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों के लिए मार्च माह लाभ के अनुकूल अवसर लेकर आएगा। पुराने समय के ठंडे और मंदे पड़े निवेश में भी तेजी देखने को मिलेगी। निवेश कार्यों से जुड़े दोस्तों की पांचों नहीं दसों उंगलियां घी में रहेंगी। संतान से संबंधित अधूरे पड़े कार्य पूर्णतया की ओर चलेंगे। संतान सुख में वृद्धि होगी। कुल मिलाकर पंचम भाव पर गुरु का अंतिम सफर और शनि का उदय होना मार्च माह को महत्वपूर्ण बना देगा। भाग्य, बुद्धि और बाहुबल तीनों बलों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी। इसके अलावा इस माह के हो रहे राशि परिवर्तनों पर एक नजर डालें तो मार्च माह में सबसे पहले शुक्र और बुध का राशि परिवर्तन है। सात मार्च तक बुध पराक्रम भाव पर संचार करेगा तो शुक्र धन भाव पर संचार करेगा। धन भाव पर शुक्र धन सुख में वृद्धि करता है, कुटुंब में सुख शांति बनी रहती है। कर्म भाव के स्वामी बुध का पराक्रम भाव पर संचार करियर के दृष्टिकोण से उत्तम है। कार्य क्षेत्र में आप अपनी मेहनत और बुद्धि बल के दम पर सफलता प्राप्त करेंगे। सात मार्च को दोनों ग्रह राशि परिवर्तन कर एक एक भाव आगे बढ़ जाएंगे। शुक्र पराक्रम भाव में प्रवेश कर जाएगा तो बुध सुख भाव में प्रवेश कर जाएगा। बुध के सुख भाव पर बेहतरीन परिणाम देखने को मिलते हैं। सुख भाव से बुध की कर्म भाव अपने भाव पर उच्च दृष्टि करियर में तरक्की पक्की करेगी। कार्य क्षेत्र में आपके कार्यों की प्रशंसा होगी। तो शुक्र क्रिएटिव बनाएगा, क्रिएटिविटी के दम पर सोशल मीडिया पर बहुत अच्छा कार्य करेंगे। भाई बहनों के माध्यम से लाभ के अवसर पैदा होंगे। मित्रों के सुख एवं सहयोग में वृद्धि होगी तथा मित्र सहयोग करने के लिए तत्पर रहेंगे। शुक्र और बुध के बाद सूर्य और मंगल का राशि परिवर्तन है। चौदह मार्च तक सूर्य पराक्रम भाव पर संचार करेगा तो पंद्रह मार्च तक मंगल धन भाव और अपनी उच्च राशि पर संचार करेगा। दोनों ग्रहों की स्थिति उत्तम बनी हुई है। दूसरे भाव से धन, वाणी और कुटुंब का विचार किया जाता है। इस भाव पर मंगल का उच्च राशि पर संचार आपकी वाणी को रोबदार बनाएगा। कुटुंबीजन आपकी आज्ञा का पालन करेंगे। उधर पराक्रम भाव पर सूर्य का संचार यश और पराक्रम में वृद्धि करेगा। सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी। भाग्य भाव के स्वामी सूर्य की अपने भाव भाग्य भाव पर दृष्टि भाग्य को भी बल प्रदान करेगी। चौदह मार्च को ग्रहों के राजा प्रतापी सूर्यदेव तो पंद्रह मार्च को पराक्रमी मंगल राशि परिवर्तन कर एक एक भाव आगे बढ़ जाएंगे। सूर्य चतुर्थ भाव में प्रवेश कर जाएगा तो पराक्रमी मंगल पराक्रम भाव में प्रवेश कर आपको भी बनाएगा पराक्रमी। साहस, पराक्रम और आत्मविश्वास का स्तर नई ऊंचाइयों को छुएगा। कार्य क्षमता में अद्भुत वृद्धि होगी। कार्य क्षमता के साथ साथ लेखन क्षमता में भी वृद्धि देखने को मिलेगी। मेहनत के कार्यों से पीछे नहीं हटेंगे। साहसपूर्ण और जोखिमपूर्ण कार्यों को सरलता से अंजाम देंगे। जीवन में आगे बढ़ने और जोखिम लेने के उद्देश्य से यह ग्रह गोचरीय स्थिति बहुत उपयोगी साबित होगी। शनि और मंगल का युति योग अक्सर परेशानी पैदा करता है, लेकिन पराक्रम भाव पर दोनों का युति योग आपके मनोबल को शक्ति प्रदान करेगा, शत्रुनाशक का कार्य करेगा।
शनि भी अस्त अवस्था से उदय हो जाएगा। अब पराक्रम भाव पर शनि के बेहतरीन परिणाम मिलने शुरू हो जाएंगे। धन भाव के स्वामी शनि की मजबूत स्थिति धन की स्थिति को भी मजबूती प्रदान करेगी, बैंक बैलेंस में वृद्धि करेगी। उधर सुख भाव पर सूर्य और बुध के युति योग से बुध आदित्य राज योग और केंद्र त्रिकोणपति राज योग का निर्माण होगा, जो आपके मान सम्मान, बौद्धिक क्षमता और धन में वृद्धि करने का कार्य करेगा। लेकिन राहु भी साथ में संचार कर रहा है। राहु इन राजयोगों की शुभता को ग्रहण लगाने का कार्य करेगा। खासकर कार्य क्षेत्र में अपने विरोधियों से दूरी बनाकर रखें, अपने सीक्रेट किसी के साथ शेयर ना करें। महत्वपूर्ण कार्य जब तक पूर्ण ना हो जाए उन कार्यों का किसी के आगे खुलासा ना करें। राहु की शरारत से विरोधी सामने ना आकर गुप्त रूप से सक्रिय रहेंगे, इसलिए जोश जोश के साथ होश भी बनाए रखें। जाते जाते कमेंट बॉक्स में कर्म फलदाता शनिदेव की जय जयकार करते जाएं। आपको यह वीडियो कैसी लगी, लाइक शेयर कमेंट्स और सब्सक्राइब करना ना भूलें।